हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel Accounting MasterClass and this is the 73 lecture. ये मेरा 73 लेक्चर है of our 1000 MCQ series and आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं multiple choice question on the subject Principles Of Management. कुछ कोर्सेज में इसे बिजनेस ऑफ मैनेजमेंट के नाम से भी है ये सब्जेक्ट, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। और ये जो मेरी एमसीक्यू सीरीज है ये आपके जो CompetitiveExam है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बनाई है और ये CompetitiveExam के लिए काफी हेल्पफुल है, ठीक है, तो जरूर इनको एग्जाम में करके जाइएगा, राइट। तो चलिए फिर बिना ज्यादा बात किए जल्दी से हम आज का वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है match the following and select the correct answer. आपको क्या करना है, मैच कराना है, ठीक है। This is list one and this is list two, ठीक है, आपको मैच कराना है। यहाँ पे लिस्ट वन में क्या क्या आपको दिया गया है, Kurt Lewin, formal group, informal group and grape vine, ठीक है, ये सब कॉन्सेप्ट आपने सुना होगा। वैसे एक बात आपको ये भी बता देती हूँ कि ये जो सब्जेक्ट है Principles Of Management, इस सब्जेक्ट का जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वो मैं ऑलरेडी इसके जो थ्योरी कॉन्सेप्ट है वो सब मैं अपने चैनल पे पहले ही कवर कर चुकी हूँ। मैंने अपने चैनल पे एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है फॉर्म की, Principles Of Management की, जहां पे आपको अगर इनका जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट जो है वो डिटेल में समझना है तो आप वो प्लेलिस्ट देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो मैं केवल क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ, बट इनकी डिटेलिंग चाहिए, जैसे मैं grape vine, formal informal group ये सब डिस्कस हो चुका है। कर्ट लेविन ने जो थ्योरी दी है उसके बारे में भी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ थ्योरी लेक्चर में, ठीक है। यहाँ पे तो हम केवल क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, तो आपको डिटेलिंग चाहिए तो आप एक बार वो रिफर कर सकते हैं, राइट। अब लिस्ट सेकंड की जरा हम पढ़ लेते हैं क्या क्या ऑप्शन दिया है। तो यहाँ पे दिया है task force, field force theory, gossip and no official leader, ठीक है। तो आपको मैच कराना है लिस्ट वन के जो ऑप्शंस है उनको लिस्ट सेकंड से मैच कराना है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो अब चलिए हम वही तरीका फॉलो करते हैं जो मैं हमेशा करती हूँ कि आपको मैं जितने भी ऑप्शन दिए हैं, लिस्ट वन के जितने भी ऑप्शन दिए हैं, इनके बारे में डिटेल में समझाऊंगी, जिससे आप खुद ही इसका आंसर मुझे बता देंगे, ठीक। चलिए नीचे से शुरू करते हैं, यहाँ पे ग्रेप वाइन से शुरू करते हैं। ग्रेप वाइन, तो हमने जब कम्युनिकेशन मैंने आपको पढ़ाया था तब मैंने आपको ग्रेप वाइन के बारे में बताया था। ग्रेप वाइन क्या होता है? It's a kind of informal social interaction, एक टाइप का इनफॉर्मल जब सोशल इंटरेक्शन होता है वर्क प्लेस पे तो that is called grape vine, ठीक है। ग्रेप वाइन में there is no recommended structure, कोई भी कम्युनिकेशन का कोई भी रिकमेंडेड स्ट्रक्चर नहीं होता है। ये कैजुअल कम्युनिकेशन जो होता है, ग्रेप वाइन क्या है, एक टाइप का casual informal social interaction organisation में जो होता है, this is called grape vine. And ये जो गॉसिप होता है ना, ये ग्रेप वाइन में ही आता है, ठीक, तो अब मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि ग्रेप वाइन को किससे मैच कराना है। ग्रेप वाइन मैच होगा आपका गॉसिप से, यानी डी मैच हो रहा है थ्री से। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखते हैं फॉर्मल ग्रुप। तो ये भी खैर मैं थ्योरी में पढ़ा चुकी हूँ फॉर्मल ग्रुप। तो फॉर्मल ग्रुप क्या होता है? देखिए ऑर्गेनाइजेशन में जब कुछ पर्सन को, कुछ एम्प्लॉय को कलेक्ट uh, किया जाता है, they come together for achieving some goal. किसी स्पेसिफाइड गोल को अचीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन में कुछ एम्प्लॉय को इकट्ठा करके जब ग्रुप बनाया जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? फॉर्मल ग्रुप। ठीक है, और इनका पर्पस क्या होता है? ये जो फॉर्मल ग्रुप बनाने का पर्पस क्या होता है कि जो भी गोल है उसको अचीव किया जा सके। ठीक है, इसकी ऑफिशियल रिक्वायरमेंट होती है, ऑर्गेनाइजेशन में ऑफिशियल रिक्वायरमेंट होती है जिसको फुलफिल करने के लिए इस टाइप के ग्रुप बनाए जाते हैं, फॉर्मल ग्रुप। ठीक है, and this group is created by, ये जो फॉर्मल ग्रुप है कौन क्रिएट करता है? ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन का जो टॉप मैनेजमेंट है ये फॉर्मल ग्रुप क्रिएट करता है। ठीक, तो फॉर्मल ग्रुप बताइए किससे मैच होगा? फॉर्मल ग्रुप मैच होगा टास्क फोर्स से। टास्क ग्रुप, ये बेसिकली टास्क ग्रुप होता है जिसको एक पर्टिकुलर टास्क दिया जाता है, एक गोल होता है जिसको अचीव करने के लिए ये ग्रुप बनाए जाते हैं। ठीक, तो यानी बी किससे मैच हो रहा है? वन से। अगला देखते हैं इनफॉर्मल ग्रुप। इनफॉर्मल, देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है, इनफॉर्मल यानी वो ग्रुप जिसका कोई डेफिनेट पैटर्न नहीं है, कोई रूल नहीं है, कोई गाइडलाइन नहीं है। ठीक है, जो इनफॉर्मली कुछ लोग मिलके अपना ग्रुप बना रहे हैं इनफॉर्मली, जिसका कोई ऑफिशियल लीडर नहीं है, ठीक है, जिसका कोई लीडर नहीं है जो उस ग्रुप को कंट्रोल करता हो, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, जिसका ऐसा को-, कोई स्ट्रक्चर नहीं है, that is called informal group. ठीक है, इसमें लीडरशिप पोजीशन कोई भी ले सकता है, that is informal group. ठीक, तो ये सी किससे मैच होगा? सी मैच हो रहा है फोर से। There is no official leader. ये जो इनफॉर्मल ग्रुप है यानी आपस में कुछ एम्प्लॉय मिलके आपस में कोई खे-, कोई स्पोर्ट्स का ग्रुप इन्होंने बना लिया, कुछ भी इनफॉर्मल जिसका कोई स्ट्रक्चर ना हो, कोई रूल ऐसा गाइडलाइन, कोई पैटर्न ना हो, तो ऐसे ग्रुप को इनफॉर्मल ग्रुप कहते हैं। तो यहाँ पे कोई ऑफिशियल लीडर नहीं होता है। ठीक, यानी सी किससे मैच हो रहा है? फोर से। तो चलिए मैंने, अ, सारे बता दिए, अब इसमें एक बच रहा है ए। ए क्या है? कर्ट लेविन। ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको मैं मार्क करती हूँ इंपॉर्टेंट। क्यों? क्योंकि इस पे सेपरेट भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कर्ट लेविन की थ्योरी। ठीक है, ये जो कर्ट लेविन है, he is a famous management thinker, ये एक फेमस मैनेजमेंट थिंकर है, इन्होंने थ्योरी दी थी। इस थ्योरी का नाम क्या था? फील्ड फोर्स थ्योरी, बट ये अभी अधूरा नाम है, field force theory of change. इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी दी थी, field force theory of change. ठीक है, कर्ट लेविन ने ये थ्योरी दी थी। ये जो थ्योरी है, इट्स, इस थ्योरी पे सेपरेट क्वेश्चन भी बनता है। ठीक है, ये थ्योरी क्या है, इस पे एक सेपरेट क्वेश्चन भी बनता है। तो ये जो कर्ट लेविन ने ये जो फील्ड फोर्स थ्योरी दी थी, ये एक बहुत ही पावरफुल स्ट्रेटेजिक टूल था कि किस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन अगर अपने यहाँ पे कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट या कह लीजिए पर्सनल एनवायरनमेंट अगर चेंज करना चाह रहा है, ठीक है, then what is need to be done, यानी ऑर्गेनाइजेशन अगर चेंज अपने यहाँ पे करना चाह रहा है तो किस तरीके से चेंज किया जा सकता है, क्या स्ट्रेटजी, क्या स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए या क्या किया जा सकता है, इसके बारे में इस थ्योरी में कर्ट लेविन ने बताया था, ठीक है। और ये जो कर्ट लेविन है, इन्होंने आइस का कॉन्सेप्ट यूज किया था। जैसे अगर किसी ब्लॉक ऑफ आइस को, ठीक है, एक ब्लॉक ऑफ आइस है, इसको अगर कोन ऑफ आइस में कन्वर्ट करना है, ठीक है, ये आइस है, बर्फ है, अगर ब्लॉक ऑफ आइस को कोन ऑफ आइस में कन्वर्ट करना है तो कैसे होगा? पहले इस आइस को पिघलाना होगा, क्या करना पड़ेगा? अनफ्रीज, ठीक है, मैं साफ लिखती हूँ एक मिनट रुकिए। पहले क्या करना पड़ेगा? अनफ्रीज, ठीक है, ये जो ब्लॉक ऑफ आइस है इसको अनफ्रीज करना पड़ेगा, ठीक है, पिघलाना पड़ेगा। फिर उसके बाद आपको चेंज करना पड़ेगा, चेंज मतलब फिर उस पानी को एक कोन शेप में डालना पड़ेगा और फिर उसके बाद फिर से फ्रीज करना पड़ेगा, ठीक है। तो बस यही कॉन्सेप्ट इन्होंने बताया था। ये जो कर्ट लेविन है इन्होंने यही कॉन्सेप्ट बताया था, अनफ्रीज, चेंज एंड फ्रीज का कॉन्सेप्ट बताया था, ठीक है, कि ऑर्गेनाइजेशन में भी अगर कोई चेंज लाना है तो पहले क्या करना पड़ेगा? Unfreeze, then change, then freeze. तो इन्होंने ये आइस का कॉन्सेप्ट यूज किया था और ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, आप जो भी बुक फॉलो कर रहे हैं उससे अलग से इसे पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे तो मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन में अगर चेंज लाना है, ठीक है, कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट में चेंज लाना है, पर्सनल एनवायरनमेंट में चेंज लाना है, तो इन्होंने तीन स्टेप बताए थे। वो स्टेप क्या थे? वो स्टेप थे अनफ्रीज, चेंज एंड फ्रीज, ठीक है। तो यही है field force theory of change, यानी एक इससे मैच होगा टू से। तो अब मेरे ख्याल से आप आंसर बता सकते हैं इसमें से कौन सा आंसर सही है, ऑप्शन ए और बी में से कौन सा आंसर सही है। Option B is the correct answer. Kurt Lewin ने दी थी field force theory. Formal group क्या है? Task force. इनफॉर्मल ग्रुप में there is no official leader, और ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन में आता है गॉसिप, ठीक। तो ये हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हर्बर्ट सिमन, ठीक है, Herbert Simon's concept of administrative man assumes that. ये जो हर्बर्ट सिमन है, ठीक है, ये एक फेमस, ये भी एक फेमस मैनेजमेंट थिंकर है, ठीक है। इन्होंने बहुत, इनके बहुत सारे कंट्रीब्यूशन थे मैनेजमेंट में, इन्होंने बहुत सारे कंट्रीब्यूशन किए थे, इन्होंने बहुत सारी थ्योरीज दी थी, ठीक है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट दिए थे मैनेजमेंट में, जिसमें से एक कॉन्सेप्ट था एडमिनिस्ट्रेटिव मैन का कॉन्सेप्ट दिया था, एडमिनिस्ट्रेटिव मैन, ठीक। ये जो हर्बर्ट सिमन है, इन्होंने वैसे इनके फाइव मेन कंट्रीब्यूशन थे मैनेजमेंट में, फाइव मेन कंट्रीब्यूशन थे मैनेजमेंट में, जिसमें एक इंपॉर्टेंट जो कंट्रीब्यूशन था that is the concept of administrative man. Administrative man का इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था, ठीक है। तो वो कॉन्सेप्ट क्या था, उसमें कुछ अजम्पशंस थे, एडमिनिस्ट्रेटिव मैन का जो कॉन्सेप्ट दिया था उसमें कुछ अजम्पशंस थे। तो यहाँ पे आपको कुछ बताया गया है, कुछ अजम्पशन बताए गए हैं, आपको बताना है कि विच वन इज ट्रू, इसमें से कौन सा सही है। क्वेश्चन समझ में आ गया। Herbert Simon famous management thinker थे, इन्होंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन किए थे, तो इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव मैन की थ्योरी दी थी, कॉन्सेप्ट दिया था।
तो उसमें कुछ एजम्पशन थे, आपको बताना है इसमें से कौन सा एजम्पशन सही है। पहला ऑप्शन क्या है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैन है he has a satisfying approach in decision making rather than maxim approach, पहला ऑप्शन। दूसरा है he can take he can make decision without determining all the possible alternative. तीसरा है he is completely rational in decision making, और चौथा है नन ऑफ दीज। ठीक है, तो ये आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको बताना है कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैन का जो एजम्पशन था इसमें ये जो आपको ऑप्शन दिए इसमें से कौन सा ट्रू है। ठीक, तो मैं आपको ये बता देती हूँ कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैन की थ्योरी जो हर्बर्ट सिमन ने दी थी, इसमें इन्होंने क्या-क्या अजम्पशन लिए थे, इन्होंने क्या एज्यूम किया था। ठीक है, वो सारे ही मैं बता देती हूँ, फिर आप देख लीजिएगा उसमें से क्या ट्रू है। तो इनका सबसे पहला एजम्पशन क्या था, इनका सबसे पहला एजम्पशन था कि एडमिनिस्ट्रेटिव मैन है वो अडॉप्ट करता है सेटिस्फैक्शन अप्रोच। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव मैन जो है वो सेटिस्फैक्शन अप्रोच अडॉप्ट करता है in decision making, satisfaction approach approach. ठीक है, इनका सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या था कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैन है ये अडॉप्ट करता है satisfaction approach in decision making rather than maximising approach. यानी मैक्सिमाइजिंग अप्रोच जो इकोनॉमिक मैन का होता है वो अडॉप्ट नहीं करता है, वो सेटिस्फैक्शन अप्रोच फॉलो करता है। ठीक है, उसको अडॉप्ट करता है। तो ये इनका पहला एजम्पशन था। दूसरा क्या था कि ही रिमेन, जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैन है he remain content with the simplification, यानी वो सिंप्लीफिकेशन फॉलो करता था। ठीक है, ही रिमेन कंटेंट, वो सेटिस्फाइड हो जाता था विद सिंप्लीफिकेशन। ठीक है, ये दूसरा एजम्पशन था। तीसरा एजम्पशन क्या था कि he can make his choice without first determining all possible alternative, यानी बिना सारे ऑल्टरनेटिव को जाने, उनको डिटरमाइन किए ही कैन मेक चॉइस, वो चॉइस कर लेता था बिना सारे ऑल्टरनेटिव को ध्यान दिए। ठीक है, तो ये तीसरा एजम्पशन था। चौथा एजम्पशन ये था कि he is able to make decision with relatively simple rule of thumb, यानी ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैन है ये डिसीजन ले लेता था बाय रूल ऑफ थंब। ठीक है, रूल ऑफ थंब या फोर्स ऑफ हैबिट या trick of trade, in simple in method को यूज करके वो डिसीजन लेता था। ठीक है, तो ये इनके चार अजम्पशन थे। ठीक, तो अब मेरे ख्याल से आप बता सकते हैं कौन सा इसमें ट्रू है। पहला क्या है, he has a satisfying approach, तो हाँ सही बात है, इसका सेटिस्फाइंग अप्रोच है एडमिनिस्ट्रेटिव मैन का, rather than maximising approach like economic man की तरह नहीं है। ठीक है, तो यानी ये तो ट्रू है। अगला क्या है, he can make decision without determining all possible alternative, तो हाँ ये भी सही है कि एडमिनिस्ट्रेटिव मैन बिना सारे ऑल्टरनेटिव को डिटरमाइन किए डिसीजन लेता था। ठीक है, तो ये बी भी सही है। तीसरा क्या है, he is completely rational in decision making, तो ये तो गलत है, रेशनल नहीं था, रूल ऑफ थंब या कह लीजिए फोर्स ऑफ हैबिट, इनको यूज करके डिसीजन लेता था, और नन ऑफ दीज तो है ही नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या है, option A and option B is the correct answer. ठीक, और एक चीज और है, हर्बर्ट सिमन का ये जो कंट्रीब्यूशन है मैनेजमेंट में, ये जरूर पढ़ लीजिएगा। आप जो भी बुक फॉलो कर रहे हैं वहां से ये जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये तो केवल एक क्वेश्चन था, बट क्या पता एग्जाम में आपसे ये पूछा जाए कि what was his five contribution in the field of management. Herbert Simon के पांच इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन थे in the field of management. एक कंट्रीब्यूशन था एडमिनिस्ट्रेटिव मैन का कॉन्सेप्ट दिया था, बाकी चार कौन से थे, ठीक है। तो इसलिए ये कॉन्सेप्ट जरूर बुक से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको थोड़ा बताना चाहती हूँ कि ये सारे सब्जेक्ट हैं जो मैं आज की तारीख यानी सितंबर 2022 तक अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद देख रहे हैं, कुछ साल बाद देख रहे हैं, तो इसमें काफी न्यू सब्जेक्ट ऐड हो चुके होंगे, तो बेटर होगा मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट चेक करिएगा, ठीक है। तो वहां पे आपको ये सारे ही सब्जेक्ट जो मेरे चैनल पे अपलोडेड हैं वो आपको मिल जाएंगे। और 500 से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स मैं अपलोड कर चुकी हूँ अपने चैनल पे आज की तारीख तक। तो ये सब मैंने आपके लिए किया है, ज़रूर पढ़िएगा इनकी हेल्प से, ठीक है। और चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और वीडियो पसंद आए, वीडियो समझ में आए, लेक्चर समझ में आए तो प्लीज़ इसको लाइक करना मत भूलिएगा। और प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करिए कि हाउ वाज दिस लेक्चर, ये लेक्चर कैसा था, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं, आज जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किए आपको समझ में आए कि नहीं आए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। Next question, according to Keith Davis, according to Keith Davis which is not a barrier to communication. Keith Davis, Keith Davis again एक फेमस मैनेजमेंट थिंकर थे, तो इनके according communication barrier, barrier to communication इसमें से कौन सा नहीं है, ठीक है। तो एक बात और मैं पहले कहना चाहूंगी कि कम्युनिकेशन पे मैं सात आठ वीडियो लेक्चर्स अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, तो कम्युनिकेशन का पूरा बेसिक पढ़ना है तो आप इसका जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है वो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, ठीक है, जिसमें हमने कम्युनिकेशन बैरियर्स की भी बात की थी। बहुत सारे कम्युनिकेशन बैरियर हैं, अलग-अलग जो मैनेजमेंट थिंकर्स हैं उन्होंने अलग-अलग बैरियर्स के बारे में बात की है। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है केथ डेविस ने किस कम्युनिकेशन बैरियर के बारे में बात की है। तो केथ डेविस ने बताया था कि there are three main communication barrier. Keith Davis ने कहा था कि कम्युनिकेशन बैरियर को हम तीन कैटेगरी में क्लासीफाई कर सकते हैं, ठीक है। कौन कौन से, कौन कौन से? पहला है पर्सनल बैरियर, ठीक है। केथ डेविस ने कहा था कि तीन जो कम्युनिकेशन बैरियर हैं, ठीक है, यानी कम्युनिकेशन में जो इंटरफेरेंस आती है, जो बैरियर रुकावट है, उसको हम तीन कैटेगरी में क्लासीफाई कर सकते हैं। पहला है पर्सनल बैरियर, दूसरा है फिजिकल बैरियर, ठीक है, दूसरा है फिजिकल बैरियर, तीसरा है सिमेंटिक बैरियर, ठीक है। तो इन तीन बैरियर के बारे में केथ डेविस ने बात की थी, ठीक है। पर्सनल बैरियर क्या होता है बताइए, पर्सनल बैरियर क्या होता है? पर्सनल बैरियर मतलब वो कम्युनिकेशन में इंटरफेरेंस जो आता है बिकॉज ऑफ पर्सनल रीजन के कारण, यानी ह्यूमन इमोशन के कारण, पुअर लिसनिंग के कारण, ठीक है, पुअर वैल्यूज के कारण, जो पर्सनल रीजन के कारण जो बैरियर आए ना, वो सब क्या है, पर्सनल रीजन।
पर्सनल बैरियर, ठीक है। नेक्स्ट इज फिजिकल बैरियर, यानी फिजिकल बैरियर यानी इन्वायरमेंट की वजह से, फिजिकल इन्वायरमेंट की वजह से जो बैरियर आए। जैसे अगर हम फोन पे बात कर रहे हैं, किसी से कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो फोन में सिग्नल नहीं है, ठीक है, सिग्नल नहीं आ रहा है, ठीक है, तो ये क्या है, फिजिकल बैरियर। बहुत नॉइस हो रही है, बहुत शोर है, जहाँ पे हम बात कर रहे हैं वो मेन रोड पे कहीं है तो बहुत नॉइस आ रही है, तो ये सब क्या है, फिजिकल बैरियर। नेक्स्ट क्या है, semantic barrier. Semantic barrier basically देखिए, कम्युनिकेशन ऐसा नहीं है कि केवल बोल के ही कम्युनिकेशन होता है या लिख के ही होता है, कम्युनिकेशन सिंबल्स के फॉर्म में भी, सिंबल्स से भी कम्युनिकेशन होता है, ठीक है, सिंबल्स के फॉर्म में भी होता है, जिसमें सिंबल्स को मैनिपुलेट किया जाता है, इंटरप्रेट किया जाता है और उसके थ्रू भी कम्युनिकेशन होता है। तो सिमेंटिक बैरियर बेसिकली क्या है कि लिमिटेशन इन सिंबल, यानी सिंबल्स की कमी है जिसके कारण कम्युनिकेशन ही नहीं हो पा रहा है, तो ये क्या है, सिमेंटिक बैरियर, ठीक है। तो इन तीन बैरियर्स के बारे में बात की थी केथ डेविस ने। तो अब मेरे ख्याल से आप आंसर बता सकते हैं यहाँ पे कौन सा आंसर है कि केट डेविस ने किसको बैरियर नहीं बताया था। तो फिजिकल बताया था, पर्सनल बताया था, सिमेंटिक बताया था, टेक्नोलॉजिकल के बारे में कहीं बात नहीं हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, option B is the correct answer, ठीक। तो चलिए, this was all about today's video. अगर ये जो आज मैंने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं अगर आपको समझ में आए तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.